Hello everyone, नमस्कार। I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं uksssc paper leak मामले में नेता प्रतिपक्ष द्वारा CBI जांच के लिए फाइल की गई रिट पिटीशन की। आज ऑनरेबल कोर्ट में क्या हुआ इस मामले में मिलेगी पूरी जानकारी, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, उत्तराखंड उच्च न्यायालय ने uksssc यानी उत्तराखंड अधीनस्थ चयन आयोग की परीक्षाओं में प्रश्न पत्र लीक होने के मामले में CBI जांच की मांग करने वाली कांग्रेस विधायक व उपनेता प्रतिपक्ष bhuwan kapri की याचिका पर आज सुनवाई की। इस दौरान डबल बेंच ने याची से 12 सितंबर तक यह बताने को कहा है कि वह इस मामले की जांच CBI से क्यों कराना चाहते हैं, उन्हें एसटीएफ की जांच पर क्यों संदेह हो रहा है, क्या एसटीएफ जांच में किसी को बचाना चाह रही है तो वह उसका नाम बताए। मामले की अगली सुनवाई अब 12 सितंबर 2022 को होगी। दोस्तों, रिट पिटीशन में उपनेता प्रतिपक्ष bhuwan kapri ने उच्च न्यायालय में याचिका दायर कर कहा है कि uksssc परीक्षा में हुई गड़बड़ी की जांच एसटीएफ सही तरीके से नहीं कर रही है। अभी तक जो गिरफ्तारियां हुई हैं वे छोटे छोटे लोगों की हुई हैं, जबकि बड़े लोगों की अभी तक एक भी गिरफ्तारी नहीं हुई है। इसमें यूपी और उत्तराखंड के कई बड़े बड़े अधिकारी और नेता शामिल हैं और सरकार उनको बचा रही है। इसलिए इस मामले की जांच एसटीएफ से हटाकर CBI से कराई जाए। याचिकाकर्ता ने याचिका में संशोधन के लिए न्यायालय से समय भी मांगा है। इस मामले की सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से महाधिवक्ता कोर्ट में उपस्थित रहे। उनकी ओर से कहना था कि याचिका राजनीतिक कारणों से दाखिल की गई है, इसलिए पोषणीय नहीं है, लिहाजा इसे डिसमिस किया जाए। इस मामले में अब अगली सुनवाई 12 सितंबर 2022 को होगी। तब तक पिटिशनर भी इसमें यथाउचित संशोधन कर सकता है। तो दोस्तों, I hope की वीडियो जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। अपनी किसी भी कानूनी समस्या के लिए आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके अपनी क्वेरी का रिप्लाई प्राप्त कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और नई कानूनी जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ और सुरक्षित रहें। Have a great day.